है। अरे ये फ़ाइल नहीं आ सकता है? क्यों नहीं आ सकता है? ओके, नहीं आएगा तो जाओ, दूसरा ले आएँगे हम। कर है कि फ़ाइल में नहीं आएगा? तुम अकेले पीरियोडिक टेबल हो क्या तुम यहाँ पे? दूसरा लाएँगे पीरियोडिक टेबल। आवाज़ जा रही है? जा रही है तो यस बोलिए लोग। जय हिंद सब लोग को जय हिंद। आवाज़ आ रही है ना? चलिए यही वाला अच्छा है। केमिकल बॉन्डिंग पढ़ाते हैं आपको। केमिकल बॉन्डिंग, केमिकल बॉन्डिंग पढ़ने से पहले आपको कुछ कुछ पता होना चाहिए। क्या चीज़ पता होना चाहिए? कुछ कुछ बातें, जैसे परमाणु का आकार कैसा होगा, परमाणु का खींचने की क्षमता क्या होगी, साइज़ कैसे बढ़ेगा, साइज़ कैसे छोटा होगा, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है, आयनन विभव क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज़ में समझ में नहीं आएगा। तो स्टार्ट करते हैं लोग, देखिए ध्यान से। ये इधर वाली जो संख्या होती है ना बाबू, यहाँ देखो, इधर आप जो संख्या लिखी है एक, इधर लिखा है दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इन्हें हम कहते हैं आवर्त। हालाँकि पीरियोडिक टेबल आगे पढ़ाएँगे, दो हिस्सा में पढ़ाते हैं पीरियोडिक टेबल, एक यहाँ पढ़ाएँगे फिर एक बार आगे पढ़ाएँगे। तो आप अगर ध्यान से देखिएगा ये क्या दर्शाता है, ये क्या दर्शाता है, ये इसे हम कहते हैं पीरियड यानी आवर्त कहते हैं। ये क्या दर्शाता क्या है, क्या दर्शाएगा ये? तो भाई साहब ये दर्शाता है कि कितने ऑर्बिट बनेंगे। यानी अगर अगर यहाँ दो लिखा है तो इसका मतलब है कि दो ऑर्बिट में खत्म हो जाएँगे। देखिए एक ये पहला ऑर्बिट और ये दूसरा ऑर्बिट, ये दो ऑर्बिट में पूरे तरह से खत्म हो जाते हैं सब। इसमें से जितने चीज हो जाएँगे सर, ये दो ऑर्बिट से कम लेगा ही नहीं। कैसे देखिए ध्यान से, जैसे हम यहाँ लेते हैं लिथियम को लेते हैं, लिथियम को, तो लिथियम का परमाणु क्रमांक होता है तीन, तो पहला में एक दो तीन, दो ऑर्बिट ले लिया कि नहीं, एक ये ऑर्बिट लिया, एक ये दूसरा ऑर्बिट लिया। इस लाइन के जितने भी तत्व आएँगे वो कितने लेंगे ऑर्बिट, कम से कम दो ऑर्बिट लेंगे, कम से कम कितने ऑर्बिट लेंगे, दो। आप बताइएगा कि इसके कितने ऑर्बिट लेंगे। ये कैल्शियम जो है, कैल्शियम ये चौथे आवर्त में आता है, कितने ऑर्बिट बनेंगे इसके, कितने कक्षाएँ बनेंगी, कितनी ऑर्बिट बनेंगी, आप बताइए कितने ऑर्बिट बनेंगे। अरे बोलो ना यार, सोए का है लोग हो। चार, हाँ गुड, चार ऑर्बिट बनेंगे।
चार ऑर्बिट बनेंगे। अब आपसे हम एक सवाल पूछते हैं कि ये ऑर्बिट ही डिसाइड करते हैं कि परमाणु का आकार बड़ा है या छोटा है। ये ऑर्बिट मिलके परमाणु बना देते हैं, ये तो पूरा का पूरा परमाणु का एक शेप है। अब आप बताइए, तीन ऑर्बिट वाला परमाणु ज़्यादा बड़ा होगा कि छह ऑर्बिट वाला परमाणु ज़्यादा बड़ा होगा? कौन सा परमाणु का साइज़ ज़्यादा बड़ा होगा, जिसकी ऑर्बिट की संख्या तीन है कि जिसके ऑर्बिट की संख्या छह है? किसका ऑर्बिट ज़्यादा बड़ा होगा? आप इसका आंसर देके बताइए, क्योंकि ऑर्बिट है हाँ गुड, वेरी गुड, छह ऑर्बिट वाला ज़्यादा बड़ा होगा, क्योंकि जेन्युइन बात है छह ऑर्बिट वाला बड़ा होगा। तो आपसे अगर कोई क्वेश्चन पूछ दे, कोई आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि अगर किसी आवर्त सारणी में, ध्यान से समझो भैया, पीरियोडिक टेबल बड़ी टेढ़ा होता है, नहीं समझ में आया, बड़ी बच्चा वाला चीज होता है, समझ में नहीं आएगा तो दिक्कत हो जाएगा। तो अगर कोई आपसे पूछ दे कि किसी भी पीरियोडिक टेबल में अगर हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं, ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो क्या उसका साइज बढ़ेगा या घटेगा, ये बताइए। अगर ऊपर से नीचे आ रहे हैं पीरियोडिक टेबल में, आवर्त में ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो परमाणु छोटा होगा या बड़ा होते जाएगा? छोटा होगा या बड़ा हो जाएगा? बताइए तो भाई, छोटा होगा या बड़ा होगा? हाँ बड़ा हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? बड़ा हो जाएगा। जब ऊपर से वो नीचे आता है तो क्या हो जाएगा? बड़ा हो जाएगा। आगे बढ़ जाए, साइज़ में क्या हो जाएगा? बड़ा हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक बात बताइए, आप बताइएगा, हम आपसे एक सवाल पूछते हैं कि जैसे जैसे परमाणु का आकार बड़ा होते जाता है, परमाणु का आकार बड़ा हो जाता है, क्या नाभिक बाहर वाली कक्षा पे अपनी पकड़ मज़बूत करता है या कमज़ोर हो जाता है? तो उस परमाणु पर नाभिक की पकड़, यानी जो न्यूक्लियस है उसकी मजबूती से पकड़ मज़बूत होती है या कमज़ोर होती है? नाभिक की पकड़ मज़बूत होगी या कमज़ोर? क्योंकि जैसे नीचे आएँगे परमाणु बड़ा होते जाएगा, तो जो नाभिक इसको पकड़े हुए था ये कमज़ोर होगा या मज़बूत हो जाएगा? कमज़ोर या मज़बूत? हाँ हाँ कमज़ोर हो जाएगा। रीजन क्या है? वो जितना जितना जितनी उसकी ऑर्बिट बढ़ेगी वो दूर होते जाएगा नाभिक से, इसलिए वो कमज़ोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कमज़ोर हो जाएगा। किसी को कोई दिक्कत नहीं, वो नाभिक से कमज़ोर हो जाएगा। अब आप बताइए कि जैसे जैसे किसी कक्षा में हम ऊपर से नीचे आते हैं, जैसे जैसे हम किसी कक्षा में ऊपर से नीचे आते हैं, ऊपर से क्या आएँगे? नीचे आएँगे, तो ऑर्बिट क्या होते जाएँगे? बढ़ते जाएँगे। ऑर्बिट की संख्या क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। तो ये नाभिक तो कमज़ोर हो जाएगा। तो आप बताइए, जो सबसे बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होंगे, इन्हें निकालने में आसानी होगी या फिर मेहनत ज़्यादा लगेगा? आसानी होगी या मेहनत ज़्यादा लगेगा? आप बताइए, आसानी होगी या मेहनत ज़्यादा लगेगा? आसानी या मेहनत ज़्यादा लगेगा?
हाँ भैया, आसानी होगी। रीजन क्या है? कमज़ोर हो जाता है, आसानी हो जाएगी। ये आला आराम से इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे। आराम से ये इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे? निकल जाएँगे। आप बताइए, इलेक्ट्रॉन को निकाल जो देता है, उसे हम धातु कहते हैं या अधातु कहते हैं? यानी जो इलेक्ट्रॉन को निकाल के फेंक देता है, या कि ले जाओ, एक तो इलेक्ट्रॉन ले जाओ, वो मेटल है कि नॉन मेटल है? मेटल या नॉन मेटल है? मेटल है कि नॉन मेटल, आप बताइए। वेरी गुड, मेटल है। नीति वर्मा, नितिन वर्मा, मेटल हो जाएगा। वेरी गुड, क्या हो जाएगा? धातु हो जाएगा, मेटल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धातु हो गया, मेटल हो गया। आगे बढ़ जाए यहाँ पे। एक ही चीज से आपने चार पाँच चीजों को सीख गए कि जब कभी भी हम परमाणु ऊपर से नीचे आते हैं, परमाणु का आकार बढ़ने लगता है, परमाणु का आकार बढ़ने लगता है, नाभिक की पकड़ कमजोर होती है, इलेक्ट्रॉन आराम से निकल जाता है। अर्थात जब ऊपर से नीचे आते हैं तो उसके अंदर मेटल वाली क्वालिटी बढ़ने लगती है, मेटल वाली क्वालिटी बढ़ने लगती है, यानी धात्विकता बढ़ने लगती है। धात्विकता क्या होने लगती है? बढ़ने लगती है। क्या हो जाती है? धात्विकता बढ़ने लगती है। आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इसको निकालने के लिए एक अब बताइए, ऊपर से जैसे जैसे नीचे आते हैं तो इलेक्ट्रॉन को निकालने में आसानी होगी या कठिनाई होगी? आसानी होगी क्योंकि दूर हो गया। तो इलेक्ट्रॉन को निकालने में जो मेहनत लगता है, इलेक्ट्रॉन को निकालने में जो मेहनत लगता है, उस मेहनत को कहते हैं आयनाइजेशन पोटेंशियल। नहीं कहते हैं कितना पोटेंशियल है, कितना विभव है, तो उसे कहते हैं आयनन विभव। तो देखिए, जो क्षमता थी जब ऊपर से नीचे आए थे, निकालने में जो मेहनत लगा था, जो मेहनत लगा था, यानी मेहनत को क्या कहते हैं? पोटेंशियल। क्या कहते हैं? पोटेंशियल। तो वो पोटेंशियल ज्यादा लगाना पड़ेगा या कम लगाना पड़ेगा? आयनाइजेशन पोटेंशियल ज्यादा या कम? ऊपर से जब नीचे आएँगे तो आयनाइजेशन पोटेंशियल ज्यादा या कम? हाँ, कम लगेगा। वेरी गुड, कम लगने लगेगा। आयनाइजेशन पोटेंशियल कम लगने लगेगा। आगे बढ़े, आयनाइजेशन पोटेंशियल कम लगने लगेगा। आगे बढ़ जाए तो आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है? आयनाइजेशन पोटेंशियल वह होता है, वह पोटेंशियल, वह क्षमता होती है जो इलेक्ट्रॉन को खींचने में लगाई जाती है। जैसे जैसे ऊपर से नीचे आते हैं, परमाणु का आकार क्या हो जाता है? बड़ा होने लगता है। परमाणु का आकार बड़ा होने से वो पोटेंशियल बहुत इस, इससे मजबूती घट जाती है, जिस वजह से पोटेंशियल कम भी लगाएँगे तो खींच जाएगा। समझ में आ गया? अब आप एक और सवाल का जवाब दीजिए। ये जो जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आएँगे, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आएँगे, इनके अंदर कौन सी टेंडेंसी देखने को मिलेगी? ये इलेक्ट्रॉन को त्यागना चाहेंगे या रिसीव करना चाहेंगे? मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन को त्यागना चाहेंगे या ग्रहण करना चाहेंगे? ये इमिट करेंगे या रिसीव करेंगे? आप बताइए। जैसे जैसे ऊपर से नीचे आएँगे, इलेक्ट्रॉन को त्यागना चाहेंगे, हाँ लॉस करना चाहेंगे, वेरी गुड, लूज कर देंगे। इलेक्ट्रॉन को क्या होगा? लूज कर देंगे।
क्या है भैया? इलेक्ट्रॉन को क्या कर देंगे? लूज कर देंगे। आगे बढ़ जाए, इलेक्ट्रॉन को ये लूज कर देंगे। इलेक्ट्रॉन को पाने की क्षमता, इलेक्ट्रॉन से प्यार को कहते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, इलेक्ट्रॉन बंधुता। कई इलेक्ट्रॉनों से प्यार को कहते हैं विद्युत ऋणात्मकता। एक इलेक्ट्रॉन से प्यार हो गया तो उसे कहते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता। एक इलेक्ट्रॉन से प्यार हुआ तो इलेक्ट्रॉन बंधुता, दो से प्यार हो गया तो विद्युत ऋणात्मकता। विद्युत ऋणात्मकता यानी एक इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता, इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इंग्लिश में कहते हैं। दो दो को इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता को क्या कहते हैं? विद्युत ऋणात्मकता। विद्युत ऋणात्मकता यानी बात दोनों सेम है, इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता को ही इलेक्ट्रॉन बंधुता कहते हैं या इलेक्ट्रॉन विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं। आप बताइए, जब हम ऊपर से नीचे आए हैं तो ये इलेक्ट्रॉन को खींचे हैं कि और न तो भगा दिए हैं? ये तो भगा दिए हैं, तो इनकी इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता बढ़ेगी या घट जाएगी? आप आंसर दीजिए। हाँ, घट जाएगी। इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता घट जाएगी, विद्युत ऋणात्मकता घट जाएगी। क्या जाएगी? विद्युत ऋणात्मकता घट जाएगी। आयनन विभव यानी आयनाइजेशन पोटेंशियल, जो खींचने के लिए जो ताकत लगाना था वो घट जाएगा, आराम से निकल जाएगा, लेकिन परमाणु का आकार बड़ा हो जाएगा, परमाणु का आकार बड़ा हो जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? आप बताइए तो जरा इसमें देख के, सोडियम ज्यादा धातु का गुण है, सोडियम में ज्यादा धातु का गुण है, सोडियम में धातु का गुण ज्यादा होगा कि पोटेशियम में? सोडियम में ज्यादा होगा या पोटेशियम में? धातु का गुण किसमें ज्यादा होगा, सोडियम या पोटेशियम में? सोडियम या पोटेशियम? पोटेशियम। अरे बेवकूफ सब इसमें क्या कर रहा है रे तुम? जाओ तो हम एप्लीकेशन से बाहर कर देते हैं। आगे बढ़े, इतना तो समझ में आ गया आप लोग को। देखिए कहेगा आयनन विभव, आयनन विभव, विभव इसे कहते हैं आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन पोटेंशियल, आयनाइजेशन पोटेंशियल, आयनन विभव। ये क्या कहलाता है? आयनन विभव, आयनाइजेशन पोटेंशियल। इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता है, इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने की क्षमता क्या कहलाती है? आयनन विभव। इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने की क्षमता, इलेक्ट्रॉन खींचने की, निकालने में लगा बल, लगी ऊर्जा। इलेक्ट्रॉन को निकालने में जो ऊर्जा लगती है उसी को क्या कहते हैं? आयनन विभव कहते हैं। उसके बाद आता है इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधुता इसे कहते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, एफिनिटी। सिंगल इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता, सिंगल इलेक्ट्रॉन को के खींचने की क्षमता इलेक्ट्रॉन बंधुता कहलाती है। ये सबसे ज्यादा होती है क्लोरीन में। किसमें ज्यादा होती है? क्लोरीन में सबसे ज्यादा होती है, क्लोरीन में सबसे ज्यादा होती है। उसके बाद आता है इलेक्ट्रॉन विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता को कहते हैं इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, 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 विद्युत ऋणात्मकता। ये कितने इलेक्ट्रॉन को खींच देगा? डबल इलेक्ट्रॉन को खींच सकता है, दो दो इलेक्ट्रॉन को खींच सकता है, यानी इसकी क्षमता और ज्यादा होती है। ये सबसे ज्यादा होता है फ्लोरीन में, ये सबसे ज्यादा किसमें होता है? फ्लोरीन में। क्या होता है? फ्लोरीन में। ये तीनों चीज को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पीरियोडिक टेबल में अगर आप ऊपर से नीचे जाएँगे तो ये घटेगा। क्या होगा? घटता है। ये तीनों चीजें जब पीरियोडिक टेबल में ऊपर से नीचे जाते हैं तो ये क्या हो जाता है? घट जाता है। क्या होगा? घट जाएगा। क्यों घटेगा? क्योंकि परमाणु का साइज बड़ा होने लगता है तो निकालने में कम ही ऊर्जा लगती है, तो आयन आयनन विभव घट गया। ये इलेक्ट्रॉन को खींचते ही नहीं है तो ये इलेक्ट्रॉन बंधुता घट गया। दो इलेक्ट्रॉन को भी नहीं खींचते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता भी घट गया। तो ऊपर से नीचे आने में क्या प्रभाव पड़ता है ये आप समझ गए। किसी को दिक्कत है तो बोलिए। ऊपर से नीचे आने में धात्विक गुण बढ़ जाती है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता बढ़ जाती है, नाभिक का पकड़ वो भी घट जाता है। समझ में आ गया? नाभिक का पकड़ क्या हो जाता है? घट जाता है। अब बाएँ से दाएँ चले, ऊपर से नीचे आना समझ में आ गया कि नहीं आया? किसी को दिक्कत तो बोलिए।
प्रदीप कुमार, तुम उसमें किसको लव यू बोल रहा है? सब लोग बोलो प्रदीप की बहन के लिए बोल दो। तोरे बहनिया को बोलेगा सब लव यू, तुमको अच्छा लगेगा? हाँ, गधों लोग को समझ में नहीं आता है। तू किसी उसमें तुमको चैट सेक्शन दिया गया है कि हमसे क्वेश्चन पूछने के लिए, तो तुम उसमें लव यू बोलता है। माँ बाप संस्कार नहीं सिखाए हैं। बाकी लड़का भी प्रदीप कुमार की बहन के लिए भी कुछ कुछ शब्द लिख दो, तब उसको समझ में आएगा दूसरे की बहन की इज्जत किया जाता है। आप लोग उसको चैट सेक्शन में प्रदीप कुमार के लिए कुछ कुछ, प्रदीप कुमार जी है ना, इनकी बहन जी के लिए कुछ कुछ लिख दीजिए तो इनको समझ में आएगा। लिख दीजिए, लिख दीजिए प्रदीप कुमार जी के बहन जी के बारे में कुछ कुछ, फिर समझ में आएगा दूसरे की बहन की इज्जत की जाती है कि नहीं। बेवकूफ सबको समझ में नहीं आता है, गधा इन सबको रिजल्ट चाहिए। अरे भाई साहब नहीं रिजल्ट होगा रे तुम्हारा, रिजल्ट नहीं होने वाला है। ले वो कमेंट में क्या लिख रहा है, प्रदीप कुमार की बहन को लव यू. लो शांत हो गए, देख लो तेरी बहन को कितना बोल रहा है, सो कई को जीजा बनाएगा देख ले उसमें। तू लोग नौटंकी मत किया कर यहाँ पे, जो पढ़ा रहे हैं बस उसको। हमसे क्वेश्चन पूछना है तो चैट सेक्शन में क्वेश्चन पूछा करो लो, अपने में ये सब नहीं किया करो। बेचारा प्रदीप कुमार की बेचारी की बहन को तो द्रौपदी बना दिया सब। ओ my God, तू लोग ससुरा किसी किसी नोट, बस कर बस कर बेचारा बस कर, डोज पा गया हूँ। कोई भी लड़का कमेंट सेक्शन में अगर किसी लड़की को लव यू बोला तो हम बाकी लड़कों से उसकी बहन जी को बुलवा देंगे हम। तो फिर अपनी अपनी बहन जी की इज्जत बचानी है तो दूसरे की बहन की इज्जत करना सीखो। समझ में आ गया? हमसे क्वेश्चन पूछिए ना, चैट सेक्शन आपको दिए हैं क्वेश्चन पूछने के लिए, वरना हम आपको रिकॉर्डेड वीडियो नहीं दे देते हैं। लाइव में और रिकॉर्डेड में यही तो फर्क होता है यार, सवाल पूछ सकते हो आप, नौटंकी कर रहे हो, हो गया आपका काम खत्म हो गया, बस कर बस कर भाई बस कर। चलो अब किसी भी लड़का को अगर अपनी बहन के लिए लड़का ढूंढना होगा तो यहाँ आके कमेंट कर देना, <laughs> थोड़ा समझ में आ जाएगा। यहाँ आगे आओ, देखो गलत बात है यार, आप लोग थोड़ा संस्कार सीखो, Chemistry पढ़ रहे हो, साइंस वाला मूड बना के रखो। हम सोच रहे हैं थोड़ा सा अच्छा मूड बनाए, अच्छा से समझ में आए, तू लोग दूसरे दुनिया में चल रहा है, चल इधर से इधर चलते हैं। आप बताओ कितने लोग को आइडिया लगाते हो इधर से इधर चलने में? इधर से इधर चलने में क्या होगा? तो देखो भैया, बस कर यार, कमेंट छोड़ दो उसको।
ऊपर से नीचे आने वाला याद हो गया ना? अरे याद करने का ट्रिक क्या बता दीजिए यार, साइंस में ट्रिक क्या होता है? याद करने का ट्रिक तुम अभी ज्वाइन किया, साइंस में याद करने का ट्रिक क्या होता है? इतना बेहतरीन कॉन्सेप्ट से तो समझा रहे हैं। अब यहाँ बताओ, यहाँ आवर्त संख्या एक है, यहाँ कितनी है? दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, छ, सात। यानी इस रो में, इस वाले आवर्त में आप कहीं भी चले जाइएगा, आपको जो आवर्त मिलेगा, जो मतलब छल्ले मिलेंगे, आवर्त मिलेगा, वो तीन ही मिलेगा। इसमें कितने मिलेंगे? आप बताइए, इसमें कितना मिलेगा? चार मिलेगा। यहाँ भी जाएँगे तो चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, हर जगह आपको केवल और केवल कितने मिलते जाएँगे? चार ही मिलेंगे सब। कितने मिलेंगे? चार। तो एक, दो, तीन, चार। कितना मिलेंगे? चार। तो भैया इधर जाने पे परमाणु का आकार क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा या फिक्स रहेगा? आप बताइए, बढ़ेगा, घटेगा या फिक्स हो जाएगा? बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु, देखिए भैया, आप ऑर्बिट तो चेंज नहीं होगा। अगर पांचवें में तो पांचवे को छल्ला रहेगा, छठवां में तो छह छल्ला रहेगा, चार में तो चार ही रहेगा। तो इधर से इधर जाएँगे तो परमाणु का आकार बढ़ेगा या घटेगा या कांस्टेंट रहेगा? फिक्स रहेगा। अरे आंसर दो ना तू लो, प्रदीप के पीछे क्या पड़ा हुआ है? हो गया? घट, देखो भैया, कुछ लड़के कॉमन सा दिमाग लगा दिए हैं कि सर फिक्स रहेगा क्योंकि छल्लों का आकार तो सेम है। लेकिन देखिए, जब कभी भी इसमें इलेक्ट्रॉन बढ़ने लगेंगे तो नाभिक उन्हें अपनी ओर खींचने की कोशिश करेगा ताकि वो बाहर ना जाए। इसलिए जब कभी भी नाभिक जो होता है, अगर मान लीजिए कोई ये नाभिक है, तो जैसे जैसे आप बाएँ से दाहिनी ओर जाते हैं तो नाभिक अपनी पकड़ को मजबूत करने के लिए, नाभिक अपने पकड़ के मजबूत करने के लिए परमाणु का आकार क्या कर देता है? छोटा कर देता है। परमाणु का आकार को क्या कर देगा? छोटा कर देता है।
देखिए बाबू, जैसे जैसे आप बाएँ से दाहिने ओर जाते हैं, परमाणु क्या होने लगता है? सिकुड़ने लगता है। क्या होता है? सिकुड़ने लगता है, ताकि वो अपनी कक्षा पे पड़ रहे बोझ को कम कर सके, अपनी कक्षा पे पड़ रहे बोझ को कम कर सके। आप ऐसे समझिए, आप यहाँ समझिए, इस ऑर्बिट में, इसमें कितने छल्ले हैं? चार छल्ले हैं। हम इस वाले ऑर्बिट की बात कर रहे हैं, इसको मिटा देते हैं नीचे ऊपर वाले, ये नीचे से ऊपर वाले को एक दो तीन, इसमें चार है। तो ऑर्बिट तो चार है, लेकिन यहाँ देखिए 19 इलेक्ट्रॉन, यहाँ 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 इलेक्ट्रॉन बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ आके देखिएगा तो 35 इलेक्ट्रॉन है। तो भाई साहब अगर आप कहते, अगर हम आपसे कहते हैं कि पूरा हाथ फैला के इस मोबाइल को रोकिए तो आराम से रोक देंगे। एक किलो का बटखरा रख देंगे तो नहीं रोक पाएँगे। कहेंगे दो किलो, तीन किलो, चार किलो, पांच किलो, जैसे जैसे वेट बढ़ाएंगे ना आप इस हाथ को अपने करीब लाएंगे और करीब ला के कंधा पे रख देंगे, कहेंगे अब बीस किलो रख दो, रोक देंगे। तो इस इधर जब जाते हैं हम तो जो ऑर्बिट होता है, ऑर्बिट तो सेम ही रह पाता है, चार ही ऑर्बिट है, इस वाले में चार, इस वाले में पांच होगा, इसमें छह होगा। लेकिन इधर जाने से इलेक्ट्रॉन क्या होने लगते हैं? बढ़ने लगते हैं। तो इलेक्ट्रॉन बढ़ जाने की वजह से नाभिक जो सोचता है कि भैया हम इसके ऊपर अपना पकड़ कहीं खो देंगे, इसके ऊपर क्या खो देंगे? पकड़ खो देंगे, इसलिए इलेक्ट्रॉन बढ़ने के कारण ये अपना आकार क्या कर देता है? छोटा कर देता है। आकार क्या कर देगा? छोटा कर देगा। समझ में आ गया? तो जब कभी भी हम बाएं से दाहिनी की ओर जाते हैं तो परमाणु का साइज क्या होने लगता है? छोटा होने लगता है, ताकि वो अपने ऑर्बिट, लंबे ऑर्बिट में ज्यादा इलेक्ट्रॉन को रखेगा तो परमाणु ब्लास्ट कर जाएगा। उसको क्या करेगा? छोटा करेगा, ताकि अपने ऑर्बिट में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को रख सके। अब आप बताइए, अगर ऐसा कंडीशन आ गया, ऐसा कंडीशन आ गया तो इसमें कितना है? एक, दो, तीन, चार। तो बताइए इसमें परमाणु का आकार क्या होगा? परमाणु बढ़ा या छोटा हो गया? परमाणु का आकार छोटा हो गया। अब आप बताइए, अगर परमाणु का आकार छोटा हो गया तो नाभिक की जो पकड़ है, नाभिक जो, नाभिक की पकड़ वो क्या होगी? मजबूत होगी या कमजोर हो जाएगी? नाभिक की पकड़ मजबूत हो जाएगी या कमजोर हो जाएगी? बताइए। टाइम टेबल क्या है गुरुजी? आठ से साढ़े आठ के बीच में ये क्लास चलती है। हाँ, नाभिक की पकड़ तो मजबूत हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगा। तो नाभिक का पकड़ क्या हो जाएगा? स्ट्रांग हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। अब आप बताइए, जब नाभिक की पकड़ को स्ट्रांग हो जाएगी तो बताइए ये इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को, अब आप बताइए, जब नाभिक पकड़ लेगा इसको खूब मजबूती से, नाभिक पकड़ लेगा तो इलेक्ट्रॉन इससे भागेगा या दूसरे इलेक्ट्रॉन को खींचेगा? ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा या इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा? आप बताइए, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा या लॉस करेगा?
इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा या लॉस करेगा? हाँ ग्रहण कर देगा। लॉस नहीं कर पाएगा क्योंकि नाभिक बहुत मजबूती से खींच लिया है इसको। नाभिक इस क्या क्या है? इसको मजबूती से खींच लिया तो ये क्या करेगा? लॉस कर देगा। सॉरी खींच लेगा। इधर आओ इधर आओ। तो इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा? ग्रहण कर देगा। इलेक्ट्रॉन का ग्रहण कर देगा। अब आप बताइए, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाले की नेचर कैसा होता है? उस कौन से नेचर की चीज़ होते हैं जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं? मेटल या नॉन मेटल? मेटल या नॉन मेटल? भाई साहब, मेटल या नॉन मेटल? इतना बताओ भाई। मेटल या नॉन मेटल? सब सोया है सब। आंसर इतना धीमा देगा। Non metal, very good. Pradeep Kumar का आंसर आ रहा है नॉन मेटल। शांत हो गया बेचारा, पढ़ाई पे अब ध्यान दे रहा है। अधातु हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? अधातु हो जाते हैं। वेरी गुड। तो आप बताइए, अगर हम बाएँ से दाहिने जाते हैं तो धात्विक गुण बढ़ता है या घटता है? यानी धातु की जो क्वालिटी होती है, इधर जाएँगे तो हमें धातु मिलेगा या धातु नहीं मिलेगा? तो अगर मिलेगा तो धात्विक गुण बढ़ेगा और नहीं मिलेगा तो धात्विक गुण घट जाएगा। तो इधर बताइए, धात्विक गुण बढ़ता है या इधर जाने पे धात्विक गुण घट जाता है? धात्विक गुण क्या हो जाता है? लो हो जाता है, घट जाता है। धात्विक गुण घट जाता है, धात्विक गुण घट जाता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं, घट जाएगा। धात्विक गुण कम, कमज़ोर हो जाएगा। वेरी गुड, धात्विक गुण कमज़ोर हो जाएगा। अब आप बताइए, दो तीन चीजें और रह गई। इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता आयनन विभव कहलाता है। दो दो गो इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। तो बताइए, आयनन विभव और विद्युत ऋणात्मकता यानी खींचने की क्षमता बढ़ेगी या घटेगी? आयनन विभव बढ़ेगा या घटेगा? आप बताइए, आयनन विभव बढ़ेगा या घटेगा? बताइए बताइए, आयनन विभव क्या होगा? आयनन विभव बढ़ेगा या घटेगा? बढ़ जाएगा। बढ़ेगा भैया, खींचने की क्षमता तो बढ़ गई, क्योंकि मान के चलिए कि यहाँ कोई इलेक्ट्रॉन था और नाभिक यहाँ से मजबूती से इसको खींचे हुआ है, तो इसको ये पास में आएगा तो एक खींच लेगा, इधर आओ इधर आओ। तो आयन इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता बढ़ जाती है। देखो भैया, विद्युत ऋणात्मकता और इलेक्ट्रॉन बंधुता ये टोटली डिपेंड करता है इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की। अगर ग्रहण करेगा तो बढ़ेगा, जिसकी विद्युत ऋणात्मकता या इलेक्ट्रॉन बंधुता ज्यादा रहती है वही इलेक्ट्रॉन को खींच पाता है, तो विद्युत ऋणात्मकता बढ़ जाती है, विद्युत ऋणात्मकता बढ़ जाती है। अब बात आते हैं आयनाइजेशन पोटेंशियल यानी आयनन विभव की। आयनन विभव वह ऊर्जा है, आयनन विभव वह पोटेंशियल है जो इसके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जरूरी होती है। जैसे बताइए, इस इलेक्ट्रॉन को खींचने के लिए जो पोटेंशियल चाहिए, जो ऊर्जा चाहिए, उस ऊर्जा को हम क्या कहते हैं? आयनन विभव कहते हैं। अब बताइए, सोच रहा इसमें आयनन विभव ज़्यादा लगाना पड़ेगा या कम लगाना पड़ेगा? देखो, नाभिक अगर परमाणु बड़ा रहता तो कम में ऊर्जा लगाएँगे, ससुरा छोटा है तो एक पसवे है, खींचने में ज़्यादा ऊर्जा या कम ऊर्जा? खींचने में ज़्यादा ऊर्जा या कम ऊर्जा? हाँ ज़्यादा ऊर्जा लगेगा, वेरी गुड, ज़्यादा ऊर्जा लगेगा। अब ज़्यादा इसी ऊर्जा को हम कहते हैं आयनन विभव। क्या कहते हैं? आयनन विभव कहते हैं, आयनन विभव कहते हैं। आयनन विभव क्या हो जाएगा, बढ़ेगा या घटेगा? आयनन विभव बढ़ गया। आयनन विभव क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। आयनन विभव इसमें बढ़ जाएगा। याद हो गया? किसी को दिक्कत है तो बोलिए, आगे बढ़े। इंक्रीज करा, लाइव नहीं चल रहा है तो बाबू यहाँ कहानी क्या सुनाता है, लाइव नहीं चलता तो घरे आके ठीक करेंगे, एप्लीकेशन से बाहर जाओ, आ जाओ। आगे बढ़े। किसी को कोई दिक्कत है तो बोलिए, किसी को दिक्कत है? या सात बजे तो कभी नहीं आए, आठ बजे ही आए। तो आपको ये दाहिने बाएँ ऊपर नीचे का मतलब समझ में आ रहा होगा। ये दाहिने बाएँ ऊपर नीचे वाला कंसेप्ट समझ में आ गया। ऊपर जाएँगे नीचे जाएँगे क्या होगा क्या होगा। चलिए इसका अगर हम एक ग्राफिकल एनालिसिस करें, एक हम सोचते हैं कि कुछ ऐसा चीज बनाए जिसमें हम एक के जगह लिख दें, तो ये क, ये लिख देते हैं नीचे जा रहा है, ये तो इतना बता रहा है कि नीचे जा रहा है, और ये इतना बता रहा है कि दाएँ से बाएँ जा रहा है, दाएँ से बाएँ जा रहा है, दाएँ से क्या होता है, बाएँ जाता है। अब आप बताइए दाएँ से बाएँ जाने पर क्या बढ़ेगा क्या घटेगा। अगर हम किसकी बात करते हैं, देखिए हम यहाँ बात कर देते हैं तीन चार चीजों की। परमाणु का आकार, देखिए परमाणु का आकार, धात्विकता मतलब मेटलिटी, मेटलिक गुण, धात्विकता। परमाणु का आकार क्या होगा, बढ़ जाता है, धात्विकता की गुण बढ़ जाती है, इलेक्ट्रॉन का त्याग बढ़ जाता है, इलेक्ट्रॉन त्याग बढ़ता है, क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। ये सब चीज़ें ऊपर से नीचे आने में क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। ये सारी चीज़ें ऊपर से नीचे आने में क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। ये सारी चीज़ें ऊपर से नीचे आएँगे तो क्या होगा? बढ़ेगा, बढ़ता है। लेकिन अगर यही सारी चीज़ें इधर से इधर जाएँगे इस साइड में तो आकार क्या हो जाता है? अगर इधर जाइएगा तो आकार, परमाणु का आकार घटेगा, धात्विकता घट जाएगी, इलेक्ट्रॉन त्याग की क्षमता घट जाएगी, इलेक्ट्रॉन त्याग की क्षमता घट जाएगी। ये सब क्या होगी? घटेगी, घटता है। क्या होता है? घटता है। क्या हो जाएगा? घट जाएगा। ऐसा ही एक बना लेंगे विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता और उसके लिए। तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ गया। अब हम लोग चलते हैं इलेक्ट्रॉन केमिकल बॉन्डिंग के ऊपर कि रासायनिक बॉन्ड कैसे बनते हैं। केमिकल बॉन्डिंग, भाई अब उल्टा सीधा कमेंट अगर कोई कर दिया आप तो हम पक्का बताते हैं कमेंट बंद कर देंगे और फिर इस बैच के लिए सस्पेंड कर देंगे, याद रखना लोग, फिर तो बहुत दिक्कत होने वाला है, क्योंकि दिमाग कभी कभी झनक जाता है तो आदमी कभी हार्ड डिसीजन ले लेता है। इसलिए यार पढ़ा रहे हैं आराम से तो पढ़ो, वरना अगर ज़्यादा डिस्टर्ब करोगे तो Chemistry के लिए पूरे पूरे सेशन Chemistry का ब्लॉक कर देंगे। फिर टू एग्जाम मतलब वो लाइव क्लास लाइव नहीं रह जाएगा, वो रिकॉर्डेड हो जाएगा। इसलिए नौटंकी नहीं किया करो लोग, माँ बाप संस्कार नहीं सिखाए हैं, कोई बात नहीं, इसका परिचय यहाँ नहीं दीजिए, हो सकता है कि आप माँ बाप के ही ना हो। चलिए देखिए chemical bonding, chemical bonding, chemical bonding को हिंदी में क्या कहते हैं? रासायनिक बंध कहते हैं। रासायनिक बंध ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों के दो या दो से तत्व अधिक तत्वों के आपस में जुड़ने या अलग हो जाने की, जुड़ने की क्रिया को हम रासायनिक बॉन्ड कहते हैं, केमिकल बॉन्डिंग कहते हैं। समझ में आ गया कि नहीं? केमिकल बॉन्डिंग कहा जाता है। जब दो चीजें आपस में जुड़ जाती हैं तो उसे केमिकल बॉन्डिंग कहते हैं। ये केमिकल बॉन्डिंग दो टाइप के होते हैं सब, दो क्या कई टाइप के होते हैं सब। तो चलिए हम लोग पहला टाइप देखते हैं। सबसे पहला टाइप को हम लोग कहते हैं आयनिक बॉन्ड या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड? आयनिक बॉन्ड या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्ड, या आयनिक बॉन्ड ही उसको मेनली कहा जाता है, जिसको हिंदी में क्या कहा जाएगा भाई? आयनिक बॉन्ड को हिंदी में उसको कहा जाता है, हिंदी उसका नाम है ध्यान बने आ रहा। आयनिक बॉन्ड को हिंदी में आयनिक बॉन्ड कहा जाता है।
इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड या आयनिक बॉन्ड, हिंदी में इसको क्या कहा जाएगा यार? आयनिक बॉन्ड कहा जाएगा। चलो, आयनिक बॉन्ड, इंग्लिश हिंदी दोनों आयनिक ही होता है, आयोनिक या इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड कहेंगे या इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। देखिए भाई, ये इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड जो होता है ना, ये हमेशा जो होता है, ये इलेक्ट्रॉन का त्याग स्थानांतरण से होता है, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण। अब ये इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण क्या होता है? मतलब इलेक्ट्रॉन को आप हमेशा के लिए अगर दे दिए ना, तो उसी को कहा जाता है इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड, यानी आयनिक बॉन्ड उसी को कहा जाता है। हिंदी भी आयनिक होता है, आप अभी नहीं समझे। देखिए ये एज ए विवाह की तरह होता है। कैसा होता है? विवाह, जैसे शादी होता है। विवाद लिख दिए क्या, दोनों एक के बतिया है। विवाह की तरह होता है, जैसे लड़की हमेशा के लिए चली जाती है, घूमने भले आएगी क्योंकि उसका नैहर है, लेकिन यहाँ आके नहीं बसती है, तो ये विवाह की तरह होता है। विवाह में एक बॉय का होना जरूरी है और एक गर्ल का होना जरूरी है, अदरवाइज वो ब्याह नहीं होगा। उसी तरह इसमें भी एक धातु का होना जरूरी है और एक अधातु का होना जरूरी है। धातु और अधातु दोनों का होना जरूरी है। तो क्वेश्चन इसमें कई टाइप से पूछेगा। पूछेगा इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से कौन सा बॉन्ड, तो आयनिक बॉन्ड। धातु अधातु में होने वाला बॉन्ड आयनिक बॉन्ड होता है। कैसा बॉन्ड होता है? आयनिक बॉन्ड। जैसे देखिए, सोडियम एक धातु है, सोडियम एक धातु है, क्लोरीन एक अधातु है, क्लोरीन एक अधातु है। तो लड़का लड़की जहां दिख गया ब्याह करा दीजिए, लड़का लड़की जहां दिख गया आपको ब्याह करा दीजिए, तो ये आयनिक बॉन्ड हो जाएगा। अब आप में से कई लड़का पूछेगा सर सोडियम पता कैसे चला कि धातु है? तो भैया इसका सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 होता है, क्लोरीन का 17 होता है। चेक करना है तो पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में आठ, दो आठ दस, यहाँ ग्यारह था, एक, इसमें देखिए दो आठ दस सात सत्रह हो गया कंप्लीट। आपको पता है कि अगर चार से कम होता है बाहरी कक्षा यानी संयोजी इलेक्ट्रॉन चार से कम होते हैं तो उन्हें कहते हैं धातु, और अगर चार से ज्यादा होते हैं तो उन्हें कहते हैं अधातु। उन्हें क्या कहेंगे? अधातु कहा जाता है। क्या कहा जाएगा? अधातु कहा जाता है। किसी को दिक्कत? अधातु। तो धातु अधातु तो आपको सोचना है ना यार, अब हम थोड़ी ना बताएंगे आपको बार बार क्या है। तो इसमें कौन सा बॉन्ड हो गया? M M N A C L में कौन सा बॉन्ड हो जाएगा भैया? आप बताइए, एन ए सी एल में कौन सा बॉन्ड हो जाएगा?
NaCl में कौन सा बॉन्ड होगा? Ionic bond, ionic bond. आगे बढ़े। साकिर खान लोल कहीं का, तू पढ़ाई पे ध्यान देना, नौकरी नहीं होगा, बकरी काटना पड़ेगा चौराहा पे बैठ के। पढ़ाई पे ध्यान नहीं देगा लोग, या तो बकरी काटेगा, नहीं तो पंचर साटना पड़ेगा, नहीं तो मौलाना साहब बनना पड़ेगा, नहीं तो विदेश जाना पड़ेगा, गैरेज खोलना पड़ेगा। तीन चार गो काम है, पढ़ाई पे ध्यान दो इधर। बेवकूफ कहीं का। NaCl हो गया। पूछता क्या है कि लड़की I love you बोलेगी तब क्या होगा? लड़की कभी नहीं बोलती है, क्योंकि एक बार इतिहास में लड़की ने यह गलती किया था। उस लड़की का नाम था सुपनेखा। उसने प्रपोज करके गलती किया, उसकी सजा हो गई, उसकी नाक कट गई। तो हर लड़की को इसी बात का डर लगता है कहीं गुस्सियाई लड़का मिलेगा तो नकिए काट देगा, इसलिए लड़की नहीं बोलती है। तुम Chemistry पे ध्यान दो, यहाँ बताओ आगे कौन कौन सा बॉन्ड होगा। बेवकूफ अपने आप को बड़का भारी होशियार समझता है। सर हमको बोली थी, अरे कोनो बोल ले, कौन है साहिल सिंह बोली थी, कोनो चुरैल उरैल होगी जो ना कोई नहीं पूछ रहा होगा तो तोरा पूछ ली। हो गया। विद्युत संयोजी, आयनिक बॉन्ड कहिए या विद्युत संयोजी कहिए, हो गया। यहाँ पर देखिए आप बताएँगे Mg और O में, Mg और O में आयनिक बॉन्ड हो जाएगा। कैसे भैया? Mg का परमाणु क्रमांक 12 होता है, ई भाई साहब का 8 होता है। इसका समझिए दो आठ, सोचा दो आठ दस और दो बारह, बारहवीं कक्षा में दो गो हो गया तो ये हो गए धातु। दिमाग नहीं लगाना है कुछ भी, धातु और धातु चेक करिए, मार डालिए, खत्म। अब यहाँ देखिए इसका पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में छह, कम हो गया, चार से ज्यादा हो जाता अधातु। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कौन सा बॉन्ड है पहचानिए, तो इतना दिमाग लगाइएगा, सीधे लड़का लड़की देखिए, देखिए लड़का लड़की दिख रहा है तुरंत ब्याह करा दीजिए, हो गया। समझ में आ गया। धातु अधातु होने वाला विवाह कौन सा हो जाता है? एन NaCl। कौन सा हो गया भैया? NaCl हो गया। आगे बढ़े, दूसरा आता है कोवैलेंट बॉन्ड। दूसरा कौन सा होता है? Covalent bond. Covalent को हिंदी में क्या कहते हैं? सहसंयोजी बॉन्ड। सह संयोजी, सहसंयोजी बंध।
Covalent bond, covalent bond. किसी को दिक्कत? कौन सा बॉन्ड भैया? कोवैलेंट बॉन्ड, सहसंयोजी बॉन्ड। ये क्या होता है भाई साहब? यहाँ देखो, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी, साझेदारी मतलब क्या हो गया? ये ये सहेली की तरह होता है। किसकी तरह होता है? सहेली की तरह। जैसे देखिए, पति पत्नी में कभी किसी चीज की साझेदारी नहीं होती है। जैसे मान के चलिए कि आप अगर दो फ्रेंड हैं, देखिए दो फ्रेंड हैं, अगर कहीं पार्टी में जा रहे हैं, कहीं बाहर जा रहे हैं, तो आप उसको दस दिन खिला दीजिएगा होटल में, चल आज तुम्हारे चाय का पैसा हम दे देते हैं, चल तुम्हारे समोसे का पैसा हम देते हैं, नाश्ता का हम दे देते हैं। दस दिन बाद वो कहेगा अरे यार तुम ही देता, आज हम देंगे, क्या हो जाएगा, हम दे देते हैं। तो इसमें हमेशा साझेदारी होती है, चार बार हम खिलाएँगे तो पांच बार तुम खिलाओ। लेकिन पति पत्नी में ऐसा नहीं होता है, तू ससुरा ब्याह किए हो ना, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम जिंदगी भर नहीं चुका पाओगे। उसको नथिया दो, टिकली दो, दुकोंची दो, यही मतलब जिंदगी भर तुम तुम एक चुटकी जो सिंदूर लगा दिए, इसकी कीमत तुम क्या जानो कि इसकी कीमत तुम कभी नहीं चुका सकते हो। ससुरा ये जीएसटी का बाप है, इनकम टैक्स का बाप है, इसकी कीमत तुम नहीं जान सकते हो। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आगे समझिए, ये हो गया आपका। तो वैसे इसमें क्या होती है, साझेदारी होती है, ये सहेली वाला काम होता है। क्या हो गया? सहेली। अभी सहेली है सब तो दोनों अधातु रहेगी सब, इधर भी अधातु, अधातु, और उधरो अधातु, उधरो अधातु, दोनों दोनों आपस में बतियाएगी सब, दोनों दोनों आपस में बतियाएगी सब। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चलिए हम आपसे एक सवाल पूछते हैं। एक महिला अगर दस रोटी बनाती है तो दो महिला कितना रोटी बनाएगी? एक महिला अकेले दस रोटी बना सकती है तो दो महिला मिलकर कितनी रोटी बनाएंगी? पांच। हाँ, जीरो, एक को नहीं बनाएंगी सब, जीरो रोटी बनाएगी सब। आगे देखिए, चलिए बाबू यहां समझिए। जैसे देखिए, आपको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड बनाए क्यों जाते हैं? हम आपसे पूछते हैं बॉन्ड बनाए क्यों जाते हैं? तो बॉन्ड इसीलिए बनाए जाते हैं कि बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट किया जा सके। जैसे आप पहले इसी में देख लीजिए, NaCl बना कैसे था, तो ये बॉन्ड को कंप्लीट करने के लिए था। Na का परमाणु क्रमांक 11 था और Cl का था 17, Cl का था 17। आप देखिएगा इसमें दो आठ, एक, इसमें दो, आठ, सात। ये क्या करता है? इसको पता है कि अगर हम अपना एक इलेक्ट्रॉन ये लास्ट वाला इसको दे दें तो ये भी खुश हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और हम भी खुश हो जाएँगे कि ससुरा ये चल गया, हमारे यहाँ आठ हो जाएगा। तो मेन झमेला जो है ये अपने बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन रखने का है। मेन झमेला बाहरी कक्षा में किसका है? आठ रखने का है। इसके अलावे कोई झमेला नहीं है, चाहे वो बियाह करके आठ रखा जाए, चाहे वो दोस्ती करके आठ रखा जाए। तो बस यही झमेला है आठ का। तो अब हम देखते हैं, वहां तो बियाह करके आठ हो गया, यहाँ दोस्ती करके। जैसे आप ही को हम कहते हैं कि एगो क्लोरीन है ससुरा, एगो और क्लोरीन है, एगो क्लोरीन है ससुरा, एगो और ही क्लोरीन है। बताइए कौन सा बॉन्ड, कौन सा बॉन्ड? तो देखिए पहले लड़का लड़की रहेगा तो बियाह करा दीजिएगा, लड़की लड़की रहेगी तो सहेली। एकरो ससुरा सत्रह, एकरो ससुरा सत्रह, दो आठ सात, एकरो दो आठ सात, बबुआ इहो अधातु, ई भी अधातु, ई भी अधातु, धातु अधातु दोनों तो भैया हो गया बवाल। इसमें क्या होगा? सहसंयोजी बॉन्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सहसंयोजी बॉन्ड होगा। क्या होगा? सहसंयोजी। देखिए कैसे, दो आठ सात, दो आठ सात। ई कहेगा कि भैया एगो हमरा दे देना, हम शांत हो जाएंगे, हमरा आठ गो हो जाएगा। कहेगा कि भैया हम तोरा एगो दे देंगे ना तो ते तो शांत हो जाएगी, आठ होके हम औरो छटपटाने लगेंगे। एक काम करते ही दे दे हमरा के एगो, हम ही शांत हो जाए ते ही छटपटाओ। तू कहेगी काहे के, जब तू ना सहबू तो हम काहे सहतो। लड़की लड़की में कभी बर्दाश्त हो ही नहीं सकता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अगर कहीं लड़की, दो लड़की मिलकर कहीं होटल में खा रही है और बिल आया इक्कीस रुपया, तो लड़का क्या करेगा? एक को दे देगा, अरे चलना यार हम ही दे देते हैं, तुम बाद में देना। या तो एगो दस दे देगा, एगो ग्यारह देगा। लड़की ऐसे नहीं करेगी, साढ़े दस हम देंगे, साढ़े दस तुम देना, अभी यहाँ दे दो, रूम पे चल के फरिया लेंगे लोग, साढ़े दस हम, साढ़े दस तुम, कोई समझौता नहीं। तो ये महिला वाले में यही कांड होता है, कोई समझौता नहीं। एक काम करते हैं, हम दोनों लोग सट जाते हैं, हम दोनों लोग सट जाते हैं। जब हमरा जरूरत लगेगा तो हमरा एगो इलेक्ट्रॉन तुम ले लेना, लेकिन लेके भागना नहीं। और जब हमरा जरूरत पड़ेगा तो हम जो दिए थे तुमको वो लेवे करेंगे और एगो फिर तुमसे लेंगे। यानी जब हमरा जरूरत पड़े तो तुम लो और तुम्हारा जरूरत पड़े तो हम लो। एग्जाम्पल समझिए, एगो लड़की आई पढ़ने के लिए दिल्ली गैस का सिलेंडर लेके, एगो लड़की आई पढ़ने गैस का चूल्हा लेके। एक पास सिलेंडर है चूल्हा नहीं, ओकरे पास चूल्हा है सिलेंडर नहीं, दोनों सट के सहेली हो जाएगी सब, दोनों सिलेंडर चूल्हा जोड़ के धकाधक खाना बनेगा। तो ये सट जाएगी सब। इस सटल का दो गो सटल है सो इसलिए सी एल टू बोला जाता है।
इस दो को सट गई है इसलिए इसे क्या कहा जाता है? Cl2 कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Cl2 यहाँ जो सटने का काम हुआ है, वो एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है कि दो गो इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है? बताइए, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है या दो दो इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है? आगे बढ़े। एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है। कितने इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है? एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है। एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है। तो इसको कहेंगे सिंगल बॉन्ड। एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है तो सिंगल बॉन्ड हो गया। एक इलेक्ट्रॉन के लिए हुआ है तो सिंगल बॉन्ड हुआ है। चलिए, चला इतनी ई देख लीजिए तो बबुआ। ऑक्सीजन है आठ, एक और ऑक्सीजन है आठ। ई बताइए कौन सा बॉन्ड बनाएगा? ई बताइए कौन सा बॉन्ड बनाएगा? पहले ई डिसाइड करिए एकरा बियाह होगा कि सहेली बनेगी। डिसाइड कीजिए कि बियाह होने वाला है कि सहेली बनेगी। और अगर सहेली बन गई तो बताइए कितना बॉन्ड बनेगा? कितना बॉन्ड बनेगा? डबल बॉन्ड बनेगा। सब लोग होशियार हैं। देखो भैया, इसमें पहली कक्षा में दो, दूसरी में छह, दो और छह आठ हो गया। इसमें भी दो और छह आठ हो गया। ठीक है? ये कहेगी कि भाई तू दू गो हमरा दे दे, हम आठ हो जाएँगे, हम हो जाएँगे शांत, तुम छटपटाते रहना। तो कहेगी काहे के हम ना छटपटई तो ते ही अपन दू गो इलेक्ट्रॉन दे, हम शांति से बैठेंगे, तुम छटपटाओ। तो दोनों में होगा समझौता कि ना हम छटपटाएँ ना तुम छटपटाओ, चलो हम दोनों आपस में एक हो जाएँ, आपस में एक हो जाएँ। लेकिन अंदरे अंदर ये डबल बॉन्ड बनाया है सब। अंदरे अंदर क्या बनाया है सब? डबल बॉन्ड बनाया है सब। क्या बनाया है सब? डबल बॉन्ड बनाया है सब। तो ये भी सहेली वाला है, ये भी को, ये भी सहसंयोजक बॉन्ड है। ये भी क्या है? सहसंयोजक। ये भी सहसंयोजक है, लेकिन ये डबल बॉन्ड है। वही अगर आप इससे पहले का देखिएगा सिंगल बॉन्ड, तो ये भी सहसंयोजक है। दोनों में दो लिखा है, हियो दो लिखा है, इसका मतलब ये नहीं होता है कि डबल बॉन्ड है। ये दो गो मिले हैं सब, हम जिए मरेंगे साथ की दुनिया याद करें, और एगो इलेक्ट्रॉन के लिए। यहाँ भी दो लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि डबल बॉन्ड है, दो गो मिलल है, हम जिए मरेंगे साथ की दुनिया याद करें, दो इलेक्ट्रॉन के लिए। कितने इलेक्ट्रॉन के लिए? दो इलेक्ट्रॉन के लिए।
आप नाइट्रोजन बनाइए तो। नाइट्रोजन नाइट्रोजन में। बताइए कि बिया होगा या शादी होगी। नाइट्रोजन के लिए बताइए। सहेली होगी, कोगो कोगो बॉन्ड वाली सहेली। एक तो पूछ रहा है, सर आपको गाना भी आता है? अरे चमखम वही, दमखम वही, घर घाट वही है, तलवार पुरानी है पर काट वही है। ट्रिपल बॉन्ड, कौन सा बॉन्ड है? ट्रिपल बॉन्ड। देखिए जा, देखिए पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में पांच, सात गो खत्म। पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में पांच, सात गो खत्म। अब ये लोग हो गई लोग सहेली, दोनों अधातु अधातु दोनों सहेली। ई कहेगी भैया तीन गो हमरा दे दे, हम हो जाएंगे आठ, तुम छटपटाओ। ई कहेगी ना, तू ही हमरा तीन गो दे दे, हम हो जाएंगे आठ, अति छटपटाओ। कोई नहीं छटपटाएगा, दोनों आके सट जाएंगे, दोनों आके सट जाएंगे। क्या हो जाएंगे? सट जाएंगे। ये सटेंगे, इसे कहेंगे ट्रिपल बॉन्ड। ट्रिपल बॉन्ड क्या हो जाएंगे? ट्रिपल बॉन्ड। किसी को कोई दिक्कत है तो बोलिए। ट्रिपल बॉन्ड हो गया। लेकिन ये भी है आपका सहसंयोजक, ये भी है सहसंयोजक, ये भी है सहसंयोजक, और ये भी है सहसंयोजक, तीनों के तीनों सहसंयोजक है। लेकिन हम कह दें कि इसका फोटो बनाइए तो फोटो ऐसे बनेगा, एगो क्लोरीन एगो क्लोरीन सटल थे एगो इलेक्ट्रॉन के लिए, तो एगो सिंगल बॉन्ड। इसका फोटो बनाने के लिए अगर कह दिया जाए कि ऑक्सीजन का बनाइए फोटो, तो एगो ऑक्सीजन दो गो ऑक्सीजन, लेकिन सटल थे सब दो गो इलेक्ट्रॉन के लिए, तो डबल बॉन्ड। इसका अगर फोटो बनाने के लिए कहिएगा तो एगो नाइट्रोजन एगो नाइट्रोजन, लेकिन सटल थे सब तीन गो इलेक्ट्रॉन के लिए। तो ये हो गया फोटो, वो हो गया फार्मूला, अब वो हो गया अंदर की विशेषता। तीनों चीज याद रहेंगे सब, फोटो वोटो बना लेंगे लोग, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। आप लोग के लिए स्टैटिक जीके का हम उपाय कर रहे हैं, डेवलपर को बोल दिए हैं, आज रात में कोई ना कोई डिसीजन आएगा, कल सुबह बता देंगे। दस दिन का स्टैटिक जीके हो जाएगा आराम से।
कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है। चलो भैया आओ। अब एक बात हम आपसे पूछते हैं। मीथेन फॉर्मूला होता है सी एच फोर फॉर्मूला होता है सी एच फोर आप इसमें दो चीज़ें बताइए कि ये बॉन्ड कैसा है। बॉन्ड कैसा है? मतलब विद्युत संयोजी, सहसंयोजी कौन सा है? बॉन्ड का नेचर कौन सा है? Single bond, double bond, triple bond. इसके अलावा इसका स्ट्रक्चर बनाइए। स्ट्रक्चर बनाइए। एक ही में आंसर दीजिए ना। कोवेलेंट है, सिंगल है, स्ट्रक्चर तो नहीं बन पाएगा, कोवेलेंट और सिंगल। शादी कौन करा दिया रे बकलोलवा इन सब में? मार कराएगा तुम लोग। देखिए, यहाँ देखो भैया, कार्बन के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? कार्बन होता है छह तो पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में चार। हाइड्रोजन होता है एक, इसे दूसरा पहला दूसरा में है नहीं है, इसका एगो है एगो आंख के अखुआ। यानी इसके बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। तो मेन काम तो होता है यार बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉन को, अंदर वाला किस काम का है? अंदर वाला कोर इलेक्ट्रॉन तो कभी भी किसी रिएक्शन में भाग ही नहीं लेता है। तो हम यहाँ ये ऐसे लिख सकते हैं कि ये कार्बन है, इसके बाहर चार ठो इलेक्ट्रॉन है सब, छटपटा रहा है ऐसे कि कोई मिल जाए हमको। ये हाइड्रोजन है, इसके बाहर एगो है ये ये हाइड्रोजन है, इसके बाहर भी एक गो है। ये हाइड्रोजन एक गो है, ये हाइड्रोजन इतने हैं। चार गो क्यों बनाए हैं? क्योंकि हाइड्रोजन चार जगह छितराया है। ये कहेगा कि चलो चलो हम लोग सहेली बन जाएँ, तुम हमारा यूज़ कर लेना सामान और हमको तुम्हारा सामान का यूज़ करना पड़ेगा, हम तुम्हारा यूज़ कर लेंगे। दोस्तों में यही तो होता है, मोबाइल है, चार्जर एक गो, दोनों चार्ज करते रहता है। इन दोनों में भी दोस्ती, इन दोनों में भी दोस्ती, इन दोनों में भी दोस्ती। हो गया सिंगल सिंगल दोस्ती, ऐसे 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 हो गया। सिंगल बॉन्ड था, सहसंयोजक था, सिंगल बॉन्ड था, सहसंयोजक था, सिंगल बॉन्ड और सहसंयोजक बॉन्ड, सिंगल था और सहसंयोजक था, सिंगल था और सहसंयोजक था। किसी को याद रहे, किसी को कोई दिक्कत नहीं है?
किसी को कोई दिक्कत नहीं है? चलिए, अब यहाँ देखिए, मेरी ओर। एक होता है सिंगल बॉन्ड, एक होता है डबल बॉन्ड, एक होता है ट्रिपल बॉन्ड। अब इसमें दो चीज़, तीन चीज़, दो कुछ कुछ बातें याद रखिए। सिंगल बॉन्ड होता है ना, ये कमज़ोर होता है। क्या होता है? कमज़ोर होता है। और ये जो होता है मज़बूत होता है, मज़बूत होता है। लेकिन ये साइज़ में बहुत छोटा होता है। कोई भी छोटी चीज़ ही मज़बूत हो सकती है। लंबा छड़ी मज़बूत नहीं होती है, छोटी छड़ी टूटती नहीं है, कलम टूटेगी नहीं। सेम कलम को बस लंबा कर दीजिए, अपने से टूट जाएगा। तो ये कमज़ोर क्यों होता है? क्योंकि ये लंबा होता है। क्या होता है? लंबा होता है। लंबा होने की वजह से क्या हो जाता है? कमज़ोर हो जाता है। लंबा होने से क्या हो जाता है? कमज़ोर हो जाता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं। इसको हम लोग कहते हैं सिग्मा बॉन्ड। क्या कहते हैं? Sigma bond. सिग्मा को ऐसे ही लिखा जाता है, ऐसे लिख देते हैं, नहीं तो पढ़ ले नहीं जाएगा इन सबको। सिग्मा, सिग्मा कहते हैं। सिंगल बॉन्ड को क्या कहा जाता है? सिग्मा कहा जाता है। इसके अलावा डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, इस सबको पाई बॉन्ड कहते हैं। जैसे हम आपसे एक एग्जांपल पूछते हैं, ये देखिए, ये है आपका हाइड्रोजन। एक हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है। सिंगल बॉन्ड को ही हम सिग्मा बॉन्ड कहते हैं। तो इसमें कितने सिंग, सिंगल बॉन्ड है? तो एक सिंगल बॉन्ड है। कितना सिग्मा बॉन्ड है? तो एक सिग्मा बॉन्ड है। लेकिन अगर हम वही आपको अगर दूसरा एग्जांपल ऑक्सीजन का दे दें तो ये देखिए ऑक्सीजन दो दो परमाणु से जुड़ा रहता है। तो इसमें सिग्मा बॉन्ड कितना है? एक। और पाई बॉन्ड कितना है? एक। सेकेंड बॉन्ड को भी पाई बॉन्ड कहते हैं और थर्ड बॉन्ड को भी पाई बॉन्ड कहते हैं। फ़र्स्ट बॉन्ड को सिग्मा बॉन्ड कहते हैं, सेकंड को भी पाई कहेंगे, थर्ड को भी पाई कहेंगे। तो बताइए इसमें क्या है? एक सिग्मा है और एक पाई बॉन्ड है। एक सिग्मा है और एक पाई बॉन्ड है। एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड है। नाइट्रोजन में बताइए कितने सिग्मा और कितने पाई बॉन्ड, कितने सिग्मा और कितने पाई बॉन्ड है? सिंगल बॉन्ड को ही सिग्मा बॉन्ड कहते हैं यार। मच्छर तुमको Chemistry समझ में नहीं आएगा, जाओ यहाँ से। नाइट्रोजन वाले में बताइए कितना है सिग्मा। नाइट्रोजन में नहीं दिख रहा है आपको? सर आपका वीडियो नंबर तेरह पर ट्रेंडिंग कर रहा है। हाँ भाई, एक करोड़ लोग देखे मेरा एक तो किसान वाला जो वो बनाए थे ना, एम एम एस पी क्या होता है, एपीएमसी क्या होता है, एक करोड़ लोग देखे हैं उस वीडियो को। नंबर ट्रेंडिंग कर रहा है। चलिए देखिए बाबू, यहाँ ध्यान से देखिए, पहला बॉन्ड तो सिग्मा हो गया, दूसरा पाई कहलाता है और तीसरा भी पाई कहलाता है। पहला भी, पहला तो सिग्मा कहलाता है, सब में पहला बॉन्ड सिग्मा होता है, दूसरा भी पाई कहलाता है, तीसरा भी पाई कहलाता है। तो जब भी ट्रिपल बॉन्ड देखेंगे तो एक सिग्मा और ये भी पाई और ये भी पाई, कितने पाई? दो पाई। तो दो पाई बॉन्ड और एक सिग्मा बॉन्ड। हम आपको एक फिगर देते हैं, आप बताइए तो इसमें कितने सिग्मा कितने पाई, इसमें गिन के बता दीजिएगा आप, हम समझ जाएँगे आपको कितने सिग्मा कितने पाई। इसमें टोटल सिग्मा बॉन्ड गिनिए और टोटल पाई बॉन्ड बताइए और आंसर दीजिएगा सिग्मा कितना है और पाई बॉन्ड कितने हैं, सिग्मा और पाई कितने हैं। तीन सिग्मा दो पाई, वेरी गुड। देखिए बाबू मेरी ओर देखिए, ये सिंगल बॉन्ड है, फ़र्स्ट बॉन्ड है ना ये, तो ये भी क्या है, सिग्मा बॉन्ड है, ये भी फ़र्स्ट बॉन्ड है तो सिग्मा बॉन्ड है, ये भी इसमें का एक तो, तो ये जो एक है फ़र्स्ट बॉन्ड ये तो सिग्मा रहेगा, तो टोटल सिग्मा कितने हो गए, तीन सिग्मा बॉन्ड हो गए तीन। पाई बॉन्ड कब बनता है, सेकंड को भी पाई कहते हैं और थर्ड को भी पाई कहते हैं। तो एक ये वाला पाई बॉन्ड हो गया, देखिए ध्यान से, ये भी पाई बॉन्ड कहलाएगा, ये भी पाई बॉन्ड कहलाएगा, तो पाई बॉन्ड हो जाएँगे सब दो। पाई बॉन्ड कितने हो गए सर, दो। सेकंड को भी पाई कहते हैं, थर्ड को भी पाई कहते हैं। तो आप कहेंगे दोनों को पाई कहते हैं तो पाई कहते हैं, समझ में आ गया। एक और फिगर दें बनाइए, चलिए बता दीजिए इसमें कितने सिग्मा कितने पाई, सिग्मा बताएँगे और पाई बताएँगे। छह सिग्मा दो पाई, देखिए भैया, सिग्मा बॉन्ड गिनते हैं। सिग्मा को हम रेड कलर से कर देते हैं। एक सिग्मा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सिग्मा बॉन्ड छ, बच गया जो पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड दो, पाई बॉन्ड कितना हो गया? दो, पाई बॉन्ड दो। सिग्मा पाई समझ में आ रहा है? कुछ है ही नहीं, अगर एक के चीज का सिग्मा पाई कहता है, कहेगा तो तेल चट्टा बना दिए। कौन चीज है? बेंजीन है। भले इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर नहीं है तो क्या हुआ, बेंजीन है ये। सिग्मा और पाई बता दीजिए। ये सबसे बड़का पूछेगा ये। तेल चट्टा का बताइए सिग्मा और पाई। अरे गिन दिया लोग।
चलिए हम सिग्मा को रेड कर देते हैं। सिग्मा को क्या कर देते हैं? रेड कर देते हैं। एक सिग्मा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, छह सिग्मा ऐसे हो गया। यहाँ देखिए सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, टोटल सिग्मा बॉन्ड कितने हो गए? बारह, बारह सिग्मा बॉन्ड हो गए। अब जो ब्लैक वाला बच गया एक दो तीन, तो ये वाला पाई बॉन्ड तीन, पाई बॉन्ड कितना हो गया? तीन हो गया, पाई बॉन्ड तीन। सिग्मा पाई बनाना सीख गए, सिंगल डबल ट्रिपल सीख गए, विद्युत संयोजी यानी बियाह वाला सीख गए, सहसंयोजी यानी दोस्ती सीख गए। दोस्ती तीन तरह से, एगो से, दू गो से, तीन गो से। एगो से दोस्ती सिंगल बॉन्ड, दू गो से दोस्ती डबल बॉन्ड, तीन गो से ट्रिपल बॉन्ड। इसमें किसी को दिक्कत? सिग्मा पाई एक क्वेश्चन आता है इसमें, याद रखिएगा, सिग्मा और पाई से क्वेश्चन पूछ देता है। जैसे पूछेगा मीथेन में कितने सिग्मा, मीथेन में तो अभी बता दिया। सिग्मा और पाई समझ में आ गया, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है सिग्मा पाई बॉन्ड में, यानी सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड समझ में आ गया। अब हम समझते हैं कोवैलेंट कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कौन सा bond? Coordinate bond. Coordinate bond जो होते हैं सब, इसको कैसे बनाते हैं सब? कोऑर्डिनेट को कहते हैं उपसहसंयोजी, उपसहसंयोजी, coordinate, coordinate bond. Coordinate bond को हिंदी में कहते हैं उपसहसंयोजी, उप सह संयोजी। अब ये जो होता है ना भाई साहब, ये अलग टाइप का बॉन्ड होता है। कभी-कभी आप देखते हैं कि आदमी कभी कोई सामान लाया बाजार से और जलेबी लाया आधा किलो खाने के लिए, खरीदते टाइम तो लगता है आदमी आधा किलो जलेबी खा जाएगा, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जलेबी आदमी खा नहीं पाता है, तो सोचता है फेंकने से अच्छा कोनो को दे दे, तो देता है आदमी पड़ोसियों को, ले तुम खा ले, खा लो खा लो, तुम भी खाओ तुम भी खाओ। वो जानबूझ के नहीं दे रहा था, बच्चल खाना दे रहा था कि हम तोरा पे परोपकार कर रहे हैं, जबकि उसे सध नहीं रहा था। क्या नहीं रहता? सध नहीं रहा, माने माया लगता है, अच्छा तुम भी खाएगा, अच्छा ले ले ले, तुम भी ले ले, तुम भी ले ले, समझ में आ गया कि नहीं? वो हमारा हिस्सा नहीं है फिर भी दे देते हैं। जैसे बारात में आप कभी खाना खाइएगा और चिकन उकन खाना खाते हैं तो सब लोग बैठ के खा रहे होते हैं, बगल में कुत्ता बेचारा मुंह देखता है, यार हम हैं, हमरो को कभी पूछ लो, हम लोग को कोई नहीं पूछता है, तो आदमी माया लगता है, कहता ले तुम तू खा ले यार, ले खा ले तू, हमारे पास तो है ही है, तू खा ले यहाँ पे। तो इसी को कहते हैं कोवल कोऑर्डिनेट बॉन्ड, आपस में कोऑर्डिनेट कर देना, मतलब जरूरत नहीं था, एहसान कर दिए। तो देखो भैया, ये ना विवाह है, अगर धातु और धातु में होता तो विवाह हो जाता, तो ये विवाह भी नहीं है, ना ही ये ससुरी सहेली है, बियाह भी नहीं है, सहेली भी नहीं है। ये एक तरह का एहसान है। क्या है? एहसान। एहसान कर रहे हैं तुम्हारे पर। क्या कर रहे हैं? एहसान कर रहे हैं कि चलो तुम भी जीदा रहो, तुम भी क्या कर लो, जी लो। तो इसी को कहा जाता है एहसान। जैसे अमोनियम में देखेंगे, अमोनियम में देखेंगे, अमोनियम NH4, इसमें यही एहसान किया जाता है। अमोनियम में क्या किया जाता है? एहसान कर दिया जाता है। जैसे देखिए NH4, आप देखिए पहले आप ये डिसाइड कर लीजिए किसका किसका फॉर्मूला कैसे कैसे होगा। नाइट्रोजन के बाहरी, नाइट्रोजन का पहले यहाँ देखिए, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है भैया? सात होता है। परमाणु क्रमांक कितना होता है? सात। आपको पता है कि पहली कक्षा में होगा दो, दूसरी कक्षा में होगा पांच। तो क्या पह, पहली कक्षा यानी कोर इलेक्ट्रॉन भाग लेता है? नहीं लेता है। मेन भाग कौन लेता है? बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन। मेन भाग कौन लेता है? बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन। ये कितने इलेक्ट्रॉनों को खोज रहा है? कितने को खोज रहा है? तीन को। कितने को खोज रहा है? तीन को। जबकि यहाँ अवेलेबल कितना है? चार। तीन को खोज रहा था, अवेलेबल कितना है? चार। तो देखिए ध्यान से क्या करेगा ये। नाइट्रोजन कहेगा कि देख भैया, हमारे बाहरी कक्षा में हमको हाइड्रोजन देखिए कैट से एक दो तीन चार, इसको करना था दोस्ती, तो एक यहां से यहां एक दोस्ती कर लेगा, यहां से यहां एक दोस्ती कर लेगा, देखिए यहां से यहां दोस्ती कर लेगा। अब आप जरा समझिए, नाइट्रोजन को चाहिए कितना था, यहां समझिए नाइट्रोजन को कितना चाहिए था। नाइट्रोजन का सात होता है, पहली में दो, दूसरी में पांच, इसको चाहिए था तीन, तीन से दोस्ती कर लिया है, एक दो तीन, इस तीन से दोस्ती कर लिया है। नाइट्रोजन सहेली बन के टॉप है, लेकिन केवल नाइट्रोजन को सहेली थोड़ी बनना है, हाइड्रोजन को भी सहेली बनना है, हाइड्रोजन को भी। तो हाइड्रोजन की पहली कक्षा में एक, इसको एक चाहिए। तो देखिए ये कहेगा कि हम भी तुम्हारा इलेक्ट्रॉन का यूज करेंगे, तुम भी मेरा यूज करना। तो ये दोनों खुश, ये दोनों खुश, ये दोनों खुश। हाई हाइड्रोजन तो है ही जा खुश है, है ही जा खुश है, ये तीनों से खुश है। अब बेचारा ये वाला हाइड्रोजन टुकुर टुकुर मुंह देखेगा, ओ my God, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, हम वफा करके भी तन्हा रह गए। अजब हाल है। तो ये नाइट्रोजन कहेगा बेचारा उस पर बहुत जुल्म हो रहा है, अगर हम इसको एक इलेक्ट्रॉन दे दें, एक इलेक्ट्रॉन दे दें तो ये भी संतुष्ट हो जाएगा कि, कि इसके पास एगो पहले से एगो तो इसके पास पहले से है ना। लेकिन एक समस्या समझिए, अगर ये एक हमेशा के लिए दे देगा तो वो हो जाएगा विद्युत संयोजी बॉन्ड, तो हमेशा के लिए दे देगा तो एकरा पास घट जाएगा, ये तो अभी बेचारा मेहनत से जोड़ा है, और अगर दोस्ती कर लेगा तो एगो एक्स्ट्रा आ जाएगा, इसके लिए बवाल हो जाएगा। तो ये ससुरा ना हमेशा के लिए दे सकता है और ना ही उससे दोस्ती कर सकता है। हमेशा के लिए दे देता तो विद्युत संयोजी और दोस्ती कर लेता तो सहसंयोजी। अब बताइए, हमेशा के लिए ना देगा ना दोस्ती करेगा, एक एहसान करेगा, कह देगा देख हमरे पास जो इलेक्ट्रॉन है ना, इसमें से तुम एगो यूज़ करना तो तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा, लेकिन लेके भागना मत, तू मेरा है, जब जब हमको सर्टिफिकेट के रूप में दिखाना होगा हम तोरे से लेके दिखा देंगे, लेके भगियो मत। समझ में आ गया? तो इसको एक तीर द्वारा दिखाया जाता है। तो इसको पहचानने का एक सिंपल तरीका है कि जितनी ज़रूरत है अगर उससे ज्यादा हो गया तो एहसान कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? एहसान कर दिया जाता है। ज़रूरत से ज्यादा होने पर एहसान किया जाता है। अब कोई एहसान कौन करता है? अमीर आदमी, बड़े आदमी लोग एहसान कर देते हैं, भैया ज्यादा है ले लो, तुम ले लो, इसे ही ना एहसान किया जाता है। तो ये एक तरह का एहसान है। तो देखिए, विवाह वाला हो जाता है कि ससंयो विद्युत संयोजी, सहेली वाला सहसंयोजी, एहसान कर दिया तो उप सहसंयोजी। समझ में आ गया? किसी को एक दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं ना? आगे बढ़े। ये कौन कहता है बेवकूफ कहीं का? सुनील कुमार बोलता है कि हमारी गर्लफ्रेंड का शादी हो गया लेकिन वो वहां खुश नहीं रहती है, बोल रही है हमसे शादी कर लो। रे चोट्टा कहीं का, ऐसी लड़कियों को ना, ऐसी लड़कियों को देखी देख, ये देख रहा है ना, इससे मारना चाहिए, इससे जो अपने माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल नहीं रख रही है कि ससुराल से भाग के आएगी तोरे लिए, उसका बाप जिंदगी भर क्या करेगा? सर झुका के जिएगा, भाई जिंदगी भर सर झुका के जिएगा। तो जिस माँ ने उसको पाला, जिस भाई ने उसे संभाल के रखा, हर एक मुसीबत से बचा के रखा, जिस जिस बाप ने उसको अपने कम खाया, उंगली पकड़ के चलना सिखाया, उन सबके प्यार को भूल के तोरा से कहती है कि हमरा चल चल ओकरा छोड़ देंगे भाग जाएँगे। क्या तुम्हारा साथ निभाएगी वो? कभी नहीं साथ निभाएगी। बकलोल कहीं का सब पाड़ा हमरे क्लास में चलाता है, जितना लथेर रहेगा सब न चलाएगा सब। कोनो के भैंस भुला गई है, चलो खान सर के क्लास में, कोनो की गर्लफ्रेंड भाग गई है खान सर के क्लास में, कोनो को लड़का नहीं हो रहा है खान सर के क्लास में। अरे बकलोलवा कहीं का, यहाँ पढ़ने आओ ना तू, जितना नौटंकी वाला होता है चलाता है। ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ बताओ, समझ में आ गया आपको? ये कौन सा बॉन्ड है? को covalent coordinate bond. Coordinate bond एक एहसान की तरह किया जाता है। आलतू फालतू कमेंट मत किया कर, ब्लॉक कर देंगे हम, फिर ओकरा डिलीट कर दिए।
समझ में आ गया? बॉन्डिंग में दिक्कत है किसी को? अरे यार फालतू सबको क्या कहें, इन सबको समझ में नहीं आता। माँ बाप पैसा भी दिए हैं पढ़ने के लिए, ये चोटा सब यहाँ आके अपना दुखरा रो रहा है सब। कौन समझाएगा इन हरामियों को? गलत आगे कोई कोई और, और सवाल पूछिए, किसी को पूछना है? हाँ अमेज़न पे बुक आ गया। चलिए तो ये तो समझ गए आप लोग। अब बात समझते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। कौन सा bond? Hydrogen bond. Hydrogen bond आपको पता है हाइड्रोजन बॉन्ड में हाइड्रोजन का होना जरूरी है। हाइड्रोजन बॉन्ड में हाइड्रोजन का होना जरूरी है। किसी को कोई दिक्कत है? हाइड्रोजन बॉन्ड में किसका होना जरूरी है? हाइड्रोजन का होना जरूरी है। लेकिन हाइड्रोजन पहले क्या करेगा? फोन करेगा। क्या करेगा? फोन करेगा। अब फोन लग गया तो समझिए कि हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा। फोन लग गया तो कौन सा बॉन्ड बनाएगा? हाइड्रोजन बॉन्ड को बनाएगा। लेकिन अगर फोन नहीं लगा तो हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना पाएगा। ये एक ट्रिक है बाबू। फोन क्या है? एक ट्रिक है। फोन क्या है? एक ट्रिक है। हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के लिए फोन एक ट्रिक है। जैसे हाइड्रोजन जब फ्लोरीन से क्रिया कर ले, हाइड्रोजन जब फ्लोरीन से क्रिया कर ले, जैसे अगर ये हाइड्रोजन किससे क्रिया कर ले? फ्लोरीन से, जैसे एच एफ, तो हाइड्रोजन बॉन्ड है। अगर ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन से क्रिया कर दे एच टू ओ, तो भी हाइड्रोजन बॉन्ड है। अगर नाइट्रोजन से कर दे एन एच थ्री, एन एच थ्री तब ये क्या है? हाइड्रोजन बॉन्ड है। अदरवाइज़ में कहीं भी हाइड्रोजन अगर आता है, अदरवाइज़ में कहीं भी हाइड्रोजन आ जाता है तो ये हाइड्रोजन कभी भी, अदरवाइज़ में कहीं भी हाइड्रोजन आएगा तो आप उसे हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं कह सकते। आप कभी भी उसे हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं करेंगे। हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के लिए हाइड्रोजन को पहले फ़ोन करना पड़ेगा। फ़ोन लग गया तो हाइड्रोजन बॉन्ड, एचएफ में हाइड्रोजन बॉन्ड। आप बताइए एचएफ का प्रयोग कहाँ करते हैं? कांच पर लिखने के लिए। कांच पर लिखने के लिए, कांच पर लिखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड का, सॉरी एचएफ का प्रयोग करते हैं। तो हाइड्रोजन बॉन्ड पहचानने का तरीका, हाइड्रोजन से फोन कराइएगा, पी ओ एन फ़ोन, फ से फ्लोरीन से करेगा हाइड्रोजन बॉन्ड, ऑक्सीजन से करेगा हाइड्रोजन बॉन्ड, नाइट्रोजन से करेगा हाइड्रोजन बॉन्ड। आप बताइए तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड ये है क्या? H C L hydrogen bond है क्या? H C L hydrogen bond है? नहीं है। ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो बॉन्ड है ये फोन नहीं लगा हुआ है, ये फोन नहीं लगा है। आप बताइए ये कौन सा बॉन्ड है? आप पता करके बताइए ये बिया हुआ है, सहेली हुए हैं सब, या एहसान हुआ है। आपने ये बता दिया कि हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, तो आप बताइए, पता करके बताइए, पहले चेक करिए, धातु अधातु है तो बियाह करा दीजिएगा, दोनों अधातु है तो सहेली बना दीजिएगा, एक्स्ट्रा हो गया तो एहसान करा दीजिए। करा के दिखाइए हाइड्रोजन एच पे, एच पे करा के दिखाइए। किस गधे को वो आयनिक लग रहा है? कोवैलेंट बॉन्ड है बाबू, कोवैलेंट बॉन्ड है। देखिए कैसे कोवैलेंट बॉन्ड है। एच सी एल, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है। क्या ये एक दे देगा? दे देता तब ना धातु रहता, देगा ही नहीं, कहेगा मरिए जाएँगे हम ससुरा, एगो है ये वो दे दें तो अधातु है। क्लोरीन, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक दो आठ दस सात सत्रह, ये भी नहीं देगा, कहेगा कि दू सोचते हमरा दे दूगो हमू ना देंगे तोरा, तो ये भी अधातु, अधातु क्या होगा इसे अधातु। तो ये कहेगा कि चलो हम दोनों आपस में सट जाते हैं, तो एक वो इलेक्ट्रॉन के लिए सट गए, H C L covalent bond सहसंयोजी है, कोवैलेंट बॉन्ड सहसंयोजी है।
आगे बढ़े। अब देखिए, गैस गैस में आपस में एक वांडर वाल पाया जाता है। वांडर वाल बॉन्ड पाया जाता है जो गैस गैस में पाया जाता है। ये सबसे कमज़ोर बॉन्ड होता है। सबसे कमज़ोर बॉन्ड कौन सा होता है? वांडर वाल। उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे याद रखेंगे वांडर वाल गैस। वांडर वाल जो होता है सबसे कमज़ोर बॉन्ड होता है जो गैसों में पाया जाता है। हम आपको कौन कौन सा बॉन्ड पढ़ाए हैं आप बताइए। सबसे पहला हम आपको पढ़ाए हैं आयनिक बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड पढ़ाए हैं, इसको क्या कहते हैं? Electrovalent bond. Electrovalent. दूसरा है सहसंयोजी, सहसंयोजी बॉन्ड, इसे क्या कहते हैं? कोवैलेंट, कोवैलेंट। अब यहां से आपको आ गया क्या चीज? सिंगल बॉन्ड। ये तीन टाइप के सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। और इसी में से एक निकल गया आपका क्या चीज? सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड। इसी से निकले सब दो ठो, एक हो गया आपका सिग्मा बॉन्ड और एक हो गया आपका पाई बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड हो गया। तीसरा क्या था? उपसहसंयोजी, उपसहसंयोजी। उपसहसंयोजी को क्या कहते हैं? Coordinate, coordinate bond. तीसरा था उपसहसंयोजी, इसे क्या कहेंगे? कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। चौथा था हाइड्रोजन बॉन्ड। पांचवा है वांडरवाल बॉन्ड, वांडरवाल। इनमें ट्रिक क्या क्या थी भैया? ये था विवाह। विवाह कैसे होता है? स्थानांतरण हो जाता है, बहू का स्थान बदल जाता है, वो अपना नैहर छोड़ के चल आती है, स्थानांतरण, स्थानांतरण। वही घरवा में रहेगी तो ब्याह थोड़े होगा, स्थानांतरण होगा। इसमें क्या होता है भैया? ये सहेली, सहेली यानी साझेदारी, साझेदारी होता है। इसमें क्या होता है? एहसान होता है, तुम्हारे पे एहसान कर रहे हैं। इस पे क्या करना है भैया? फोन लगाना है। और ये कहाँ देखने को मिलेगा? गैसों में देखने को मिलेगा। बॉन्ड का ये समरी है, इसको आप चाहें तो लिखेंगे, ये खाली टाइम पे आराम से रिवाइज कर देगा। बॉन्डिंग चैप्टर खत्म हो गया, आपका टाइमिंग हो गया दस बज गया। क्या बज गया जी? दस बज गया। खाना पीना खाया जाए, फिर बारह बजे मिला जाएगा।
ट्रिपल सबसे मज़बूत हो जाता है। ये बॉन्ड सबसे मज़बूत हो जाते हैं। सबसे कमज़ोर कौन सा हो जाता है? वांडरवाल। सबसे कमज़ोर हो जाता है वांडरवाल। सबसे कमज़ोर हो गया वंडरवाल। अब इसके बाद आपको पढ़ना है क्या चीज़? धातु, अधातु, उपधातु, मिश्र धातु। धातु, अधातु, उपधातु, मिश्र धातु। ये पढ़ाएँगे, फिर मिश्रण पढ़ाएँगे। मिश्रण में आपको दो तरह के मिश्रण पढ़ाएँगे। एक पढ़ाएँगे होमोजेनियस, एक पढ़ाएँगे हेट्रोजेनियस, यानी समांगी मिश्रण, विसमांगी मिश्रण। उसके बाद आपको पढ़ाएँगे विलयन। विलयन में भी दो तरह के, सांद्र विलयन, तनु विलयन। उसके बाद एक और विलयन पढ़ाएँगे, जिसको कहते हैं हम लोग संतृप्त विलयन। उसके बाद अति संतृप्त विलयन। ये सब चीज़ें आप पढ़ेंगे। अब आप ये रहने देते हैं, दस बज गया, खाना पीना खा के। अब आप बताइए, साढ़े ग्यारह बजे फिर मिला जाए? साढ़े ग्यारह बजे फिर मिलते हैं। ग्यारह तीस पर फिर मिलेंगे हम लोग। अभी डेढ़ घंटे का गैप देते हैं, फिर साढ़े ग्यारह में मिलेंगे। किसी को कोई दिक्कत है? नो सर, कोई बात नहीं। अच्छी बात है भैया, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए आप लोग भी खाना पीना खाइए, हम भी खाना पीना खाते हैं। किसी को खाना खाना है? हो गया? किसी को खाना खाना है? इसमें क्या है भैया, दाल है, इसमें रोटी होगा। किसी को खाना खाना है? देखो भाई साहब, ऐसे <laughs> इतना कम खाना खाते हैं हम। दाल हो गया, इसमें रोटी है। दाल रोटी खाओ, सादा खाना खाओ, मन इधर उधर नहीं भागेगा। चिकन मटन मछली दाब के खाएगा तो खोजने लगेगा बॉन्ड बनाने के लिए। चलिए अब हम लोग साढ़े ग्यारह में मिलते हैं, ठीक है? तब तक के लिए छोटा सा गुड नाइट। नेट खत्म हो गया क्या?